नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 12 सितंबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अंचलों की Jamabandi पंजी को लेकर DCLR को सख्त निर्देश। PACS में ऑनलाइन सदस्यता के लिए कड़े आवेदन। इन दो प्रतियोगिताओं को लेकर मेधावी छात्र छात्राओं को पुरस्कृत किए जाने हेतु आवेदन आमंत्रित। बिहार में यह 20 से 23 सितंबर तक लगेगा रोजगार मेला। एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय क्रिकेट टीम को मिली शानदार जीत। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय Reserve Bank में 1000 सहायकों की भर्ती के लिए अधिसूचना जारी। भारतीय Reserve Bank के द्वारा सहायक भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की गई है, जिसके माध्यम से 1000 पदों को भरा जाएगा। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं, वे आवेदन प्रक्रिया शुरू होने के बाद आरबीआई की आधिकारिक वेबसाइट opportunities.rbi.org.in के भर्ती सेक्शन में संबंधित तारीख के समक्ष एक्टिव जाने वाले लिंक पर क्लिक कर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि अधिसूचना बीते दिन यानी कि 11 सितंबर को जारी की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो बीते दिन जारी किए गए अधिसूचना में योग्यता को लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई है। इस अधिसूचना को वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है। अंचलों की Jamabandi पंजी को लेकर DCLR को सख्त निर्देश। बीते दिन राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा के द्वारा बैठक कर राज्य के सभी भूमि सुधार उपसमाहर्ता को 10 लाख वैसी जमाबंदियों को ठीक से जांच करने का निर्देश दिया गया है, जिसके बारे में विभाग को संदेह है कि इन्हें ऑनलाइन म्यूटेशन शुरू होने के बाद गलत तरीके से पंजी दो पर चढ़ाकर ऑनलाइन कर दिया गया है। इसके साथ ही भूमि सुधार उपसमाहर्ता को यह भी कहा गया है कि समय के बाद अंचलों में लंबित दाखिल खारिज के मामलों की अलग से समीक्षा की जाए और उसके लिए जिम्मेदार कर्मी की पहचान कर उचित कार्रवाई की जाए। मालूम हो कि बीएलडीआर एक्ट के अधीन मामलों की समीक्षा में पाया गया है कि छह अनुमंडलों madhepura, उदाकिशुनगंज, झंझारपुर, madhubani, सोनपुर और बेलसंड में वहां के भूमि सुधार उपसमाहर्ता ने पिछले दो महीने में एक भी मामले का निष्पादन नहीं किया है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Valmiki Tiger Reserve के बारे में। Valmiki Tiger Reserve Bihar का एकमात्र टाइगर रिजर्व है। देश के गंगा मैदानों जैव भौगोलिक क्षेत्र में स्थित जंगल में भाभर और तराई पथ का संयोजन है। Valmiki Tiger Reserve Bihar के उत्तर पश्चिमी पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। Valmiki Tiger Reserve के जंगलों में पाए जाने वाले जंगली स्तनधारी बाघ, स्लोथ, भालू, तेंदुआ, जंगली कुत्ता, बाइसन, जंगली सुअर आदि हैं। हिरण और मृग की कई प्रजातियां जैसे भौंकने वाले हिरन, चित्तीदार हिरन, हॉक हिरन, सांभर और नीला बैल भी यहाँ पाए जाते हैं। मदनपुर वन खंड में बड़ी संख्या में भारतीय उड़ने वाली लोमड़ियों का देखा जा सकता है। रिजर्व में समृद्ध पक्षीजात विविधता है। पक्षियों की 250 से अधिक प्रजातियों की सूचना मिली है। वाल्मीकि अभ्यारण्य जंगल के लगभग 800 वर्ग किलोमीटर को कवर करता है और भारत में स्थापित 18वां टाइगर रिजर्व था। यह बाघों की संख्या के घनत्व के मामले में चौथे स्थान पर है। उन्नीस के भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार अभ्यारण्य में तिरपन स्तनधारियों, 145 पक्षियों, 26 सरीसृप और 13 उभयचर और टाइगर रिजर्व को आश्रय देने की सूचना है। विज्ञान प्रतिभा खोज परीक्षा के लिए इस दिन तक करें आवेदन। अगर आप भी एनसीईआरटी, नेशनल साइंस म्यूजियम और विज्ञान भारती के द्वारा संयुक्त रूप से आयोजन किए जाने वाले विज्ञान प्रतिभा खोज परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि विज्ञान प्रतिभा खोज परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन की शुरुआत कर दी गई है, जो कि 30 सितंबर तक जारी रहेगी। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार 30 सितंबर 2023 तक इस परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस परीक्षा के लिए निजी व सरकारी स्कूल के विद्यार्थी शामिल हो सकते हैं। वहीं इस परीक्षा में विजेता होने वाले विद्यार्थी को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन में तीन सप्ताह का इंटर्नशिप का मौका मिलेगा और साथ ही राष्ट्रीय विजेताओं को एक वर्ष के लिए दो दो हजार रुपए भी छात्रवृत्ति के रूप में दिए जाएंगे। बता दें कि यह परीक्षा तीन स्तर पर ली जाएगी, जिसमें पहले स्तर की परीक्षा का आयोजन उनतीस से तीस अक्टूबर को ऑनलाइन आयोजित किया जाएगा, जिसमें चयन होने वाले छात्र राज्य स्तरीय परीक्षा में शामिल होंगे, जो 26 नवंबर, 3, 10 और 17 दिसंबर को आयोजित किया जाएगा। जिसके बाद प्रत्येक राज्य से 20 छात्र का चयन किया जाएगा, जिन्हें दो दिवसीय राज्य स्तरीय शिविर में शामिल किया जाएगा, जहां विभिन्न गतिविधियां करवाई जाएंगी और फिर उनमें से 12 छात्रों का चयन किया जाएगा, जो 18 और 19 मई 2024 को होने वाली राष्ट्रीय स्तर परीक्षा में शामिल होंगे। PACS में ऑनलाइन सदस्यता के लिए करें आवेदन। अगर आप भी PACS में ऑनलाइन सदस्यता के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के सहकारिता विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार PACS में ऑनलाइन सदस्यता के लिए विभागीय website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash cooperative तथा H T T P colon slash slash E P A C S dot B I H dot N I C dot in slash M I S slash E P A C S member पर योग्य व्यक्ति आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने के दौरान जिन दस्तावेजों की जरूरत है उनमें आवेदक का फोटो, हस्ताक्षर, पहचान पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और अनुशंसा करने वाले दो PACS सदस्य का हस्ताक्षर शामिल है। मालूम हो कि विभाग की ओर से एक हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य शून्य एक एक शून्य भी जारी किया गया है, जिस पर संपर्क कर इससे जुड़ी जानकारी हासिल की जा सकती है। बिहार में अदानी समूह के निवेश से तीन हजार युवाओं को मिलेगा रोजगार। बहुत जल्दी बिहार में अदानी समूह के निवेश की शुरुआत हो जाएगी। बता दें कि बिहार में अपनी सीमेंट फैक्ट्री के लिए अदानी समूह के द्वारा बियाडा के पास उद्योग विभाग द्वारा उपलब्ध कराई गई जमीन के लिए राशि जमा कर दी गई है। मालूम हो कि अदानी समूह के द्वारा राज्य में दो जगहों पर सीमेंट फैक्ट्री की स्थापना की जानी है, जिन पर कुल निवेश तेईस सौ करोड़ रुपए है। मालूम हो कि पहली फैक्ट्री nawada के समीप स्थित वारसलीगंज में स्थापित किया जाएगा, तो वहीं दूसरी फैक्ट्री muzaffarpur के मोतीपुर में स्थापित की जाएगी। इसको लेकर उद्योग विभाग के अनुसार इन फैक्ट्री के लगने से राज्य के तीन हजार लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर रोजगार मिलेगा।
JanataDarbar में सीएम नीतीश ने सैंतीस लोगों की समस्याओं पर की सुनवाई। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार चार देशरत्न मार्ग स्थित मुख्यमंत्री सचिवालय परिसर में आयोजित JanataDarbar में विभिन्न विभागों से जुड़े कुल सैंतीस लोगों की समस्याएं सुनी गई और उनका हल निकाला गया। बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश के सामने kishanganj से आई एक महिला फरियादी के द्वारा बताया गया कि उसका पति मदरसा बोर्ड में नौकरी करता था, उनका निधन हो गया है, लेकिन अब तक अनुकंपा पर नौकरी नहीं मिली है। वहीं दूसरे फरियादी के द्वारा बताया गया कि उसके पिता की कोरोना के कारण मृत्यु हो गई थी, लेकिन अब तक निधन के बाद मिलने वाली सहायता राशि परिवार को नहीं मिली। तीसरे फरियादी ने बताया कि आंगनबाड़ी सेविका के नियोजन में अनियमितता बरती जा रही है, जिसके कारण उसका नियोजन नहीं हो पा रहा। एक अन्य फरियादी ने सीएम नीतीश को बताया कि बेहरारी पंचायत में सरकारी उच्च माध्यमिक विद्यालय नहीं है, जिससे छात्रों को पढ़ाई करने में काफी परेशानी हो रही है और साथ ही हमारे यहाँ के स्वास्थ्य केंद्र को भी बेहतर करने की जरूरत है। एक फरियादी के द्वारा बताया गया कि उसके यहाँ सरकारी जमीन पर कुछ लोगों के द्वारा अतिक्रमण किया जा रहा। जब इसकी सूचना संबंधित अधिकारियों को दी जाती है तब भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। इसके साथ ही कई अन्य फरियादी भी सीएम नीतीश के पास अपने परेशानियों के साथ पहुंचे, जिसे सुनकर सीएम नीतीश के द्वारा उस समस्या को सुलझाने के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया गया। इन दो प्रतियोगिताओं को लेकर मेधावी छात्र छात्राओं को पुरस्कृत किए जाने हेतु आवेदन आमंत्रित। बिहार सरकार के विज्ञान प्रावैधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग Bihar council on science and technology Taramandal Patna के द्वारा Srinivasa Ramanujan talent search test in mathematics 2023 एवं sir C V Raman talent search test in science 2024 में कक्षा आठवीं और नौवीं के मेधावी छात्र छात्राओं को राष्ट्रीय गणित दिवस 2023 एवं राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2024 के अवसर पर पुरस्कृत किए जाने हेतु निःशुल्क आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। बता दें कि एक से तीन स्थान प्राप्त करने वाले छात्र छात्राओं को लैपटॉप, मेडल और प्रशस्ति पत्र प्रदान किया जाएगा। ऐसे में जो छात्र छात्रा आवेदन करना चाहते हैं वह website H T T P S colon slash slash S B T E dot B I H dot N I C dot in तथा H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash D S T slash citizen home dot H T M L पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 10 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। भूमिहीनों को जमीन देने को अक्टूबर में शुरू होगा अभियान। राज्य के भूमिहीन या बास रहित लोगों को तीन से पाँच डिसीमल जमीन देने के लिए बसेरा दो अभियान की बहुत जल्द ही शुरुआत होने वाली है। बता दें कि ऐसी उम्मीद की जा रही है कि इसकी शुरुआत अक्टूबर से ही हो सकती है। हालांकि वर्तमान में भी एक सर्वे चल रहा है जिसका काम अंतिम चरण में है, जो सितंबर महीने तक पूरा हो जाने की पूरी संभावना जताई जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस अभियान के अंतर्गत भूमिहीन लोगों को तीन से पाँच डिसीमल तक की जमीन दी जाती है ताकि वे इस पर आवास बनाकर रह सके। मालूम हो कि सर्वे को लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों को इससे संबंधित सर्वे कार्य को सही तरीके से समय पर पूरा करने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि ऐप पर एकत्र या अपलोड हो रहे सभी डाटा की विभागीय स्तर पर समुचित समीक्षा के बाद अंतिम सूची तैयार होगी।
बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे विद्यापति के बारे में। विद्यापति मैथिली और संस्कृत कवि, संगीतकार, लेखक, दरबारी और राजपुरोहित थे। वह शिव के भक्त थे, लेकिन उन्होंने प्रेम गीत और भक्ति वैष्णव गीत भी लिखे। उन्हें मैथिल कवि कोकिल, मैथिल के कवि कोयल के नाम से भी जाना जाता है। विद्यापति का प्रभाव केवल मैथिली और संस्कृत साहित्य तक ही सीमित नहीं था, बल्कि अन्य पूर्वी भारतीय साहित्यिक परंपराओं तक भी था। उन्हें बंगाली साहित्य का जनक कहा है। विद्यापति भारतीय साहित्य की श्रृंगार परंपरा के साथ साथ भक्ति परंपरा के प्रमुख स्तंभों में से एक और मैथिली के सर्वोपरि कवि के रूप में जाने जाते हैं। थानों में शराब के साथ अब मादक पदार्थ की भी होगी जांच। आर्थिक अपराध इकाई के पुलिस उप महानिरीक्षक मानवजीत सिंह ढिल्लो के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब बिहार में पूर्ण शराबबंदी को लेकर थानों में अब शराब के साथ मादक पदार्थों की भी जांच की जाएगी। इसके लिए सभी थानों को डीडीटी किट दिए जाएंगे ताकि बिना समय गवाए मादक पदार्थों के प्रवृत्ति की जांच की जा सके। मालूम हो कि राज्य में अक्सर सफेद पाउडर की आड़ में मादक पदार्थों की तस्करी की जाती है, लेकिन पुलिस के द्वारा पकड़े जाने के बाद भी उसकी पहचान नहीं होती, जिसके बाद मामला संदिग्ध बना रहता है। ऐसे में अगर सभी थानों को डीडीटी किट उपलब्ध हो जाता है तो उसकी मदद से तुरंत उन पदार्थों का पता लगाकर उन पर शिकंजा कसा जा सकता है। ग्यारहवीं बारहवीं के लिए 40 वोकेशनल कोर्स की लिस्ट तैयार। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा कक्षा ग्यारहवीं से बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए 40 वोकेशनल कोर्स और कक्षा नौवीं व दसवीं के लिए 20 कोर्स की सूची तैयार की गई है। बता दें कि बोर्ड की ओर से यह कोर्स विद्यार्थियों तक रोजगार की महत्ता को पहुंचाने और स्किल बढ़ाने के उद्देश्य से शुरू किया जा रहा। मालूम हो कि इन कोर्स की 70 प्रतिशत पढ़ाई प्रोजेक्ट आधारित तो वही 30 प्रतिशत पढ़ाई सैद्धांतिक तरीके से होगी। स्कूल प्रबंधक रेगुलर क्लास की छुट्टी के बाद भी स्कूल में वोकेशनल कोर्स की पढ़ाई करा सकते हैं। इसमें स्कूल के बच्चों के अलावा स्कूल से बाहर के बच्चे भी वोकेशनल कोर्स की पढ़ाई कर सकते हैं। दोपहर दो बजे के बाद भी वोकेशनल कोर्स की पढ़ाई कराई जा सकेगी। बोर्ड के निर्देशानुसार स्कूली बच्चों को एक सत्र में 12 से 15 घंटे वोकेशनल क्लास का संचालित किया जाना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन वोकेशनल कोर्स को जोड़ा गया है उनमें artificial intelligence, mass media, travel tourism, mask making, beauty and wellness समेत कई विषय शामिल हैं। बिहार के दो बेटों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्य का नाम किया रोशन। बिहार के दो बेटों के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्य का नाम रोशन किया गया है। इनमें से एक patna के पाटलिपुत्र के रहने वाले सयस कपूर और दूसरे औरंगाबाद के विनीत कुमार हैं। दरअसल सयस कपूर को एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बेहतर काम करने के लिए टाइम मैगजीन के द्वारा विश्व के टॉप 100 शख्सियतों में शामिल किया गया है। बता दें कि श्रेयस कपूर टॉप 100 शख्सियतों में भारत से इकलौते हैं। इनकी तस्वीर टाइम मैगजीन के द्वारा कवर पेज पर छापी गई है। वहीं दूसरी ओर औरंगाबाद के देवहड़ा के रहने वाले विनीत कुमार को स्टार्टअप इंडिया तेलंगाना सरकार और नॉर्दर्न वीवी बोस्टन की ओर से आयोजित कार्यक्रम में स्टार्टअप और आविष्कार के लिए दूसरा स्थान मिला है और अब उन्हें अमेरिका के नॉर्दर्न विश्वविद्यालय में पंद्रह दिनों के लिए रिसर्च करने का ऑफर दिया गया है। वहीं इसके अलावा उन्हें एक लाख की छात्रवृत्ति भी मिली है।
Bihar में यहाँ 20 से 23 सितंबर तक लगेगा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार है और रोजगार की तलाश में है तो यह खबर आपके लिए मददगार साबित हो सकता है। बता दें कि नियोजन पदाधिकारी मृणाल कुमार चौधरी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 20 से 23 सितंबर तक दरभंगा जिले के प्रखंडों में रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें 20 सितंबर को बेनीपुर प्रखंड में रोजगार मेला लगने वाला है, तो वहीं इक्कीस सितंबर को तारदी प्रखंड में, बाईस सितंबर को मनीगाछी प्रखंड में और तेईस सितंबर को दरभंगा सदर प्रखंड में रोजगार मेला का आयोजन किया जाएगा। बता दें कि इस रोजगार मेले में कुल बारह सौ सीटों पर युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। मालूम हो कि इस जॉब कैंप में दसवीं पास से लेकर स्नातक पास तक के युवा भाग ले सकते हैं। हालांकि भाग लेने के इच्छुक उम्मीदवारों को पहले एन सी एस के पोर्टल पर निबंधन कराना अनिवार्य है। जेल में बंदी से घर बैठे करे मुलाकात। अब राज्य में जेल में बंद कैदी से घर बैठे भी मुलाकात की जा सकती है। बता दें कि ऐसा ई मुलाकात सिस्टम के जरिए किया जा सकता है। बता दें कि इसकी मदद से बंदियों के परिजन, डॉक्टर, अधिवक्ता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम से मुलाकात कर सकते हैं। मालूम हो कि यह सुविधा प्रति बंदी सप्ताह में अधिकतम एक दिन के लिए उपलब्ध करवाई जाएगी। हालांकि इसका लाभ उठाने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है, जो कि नेशनल प्रिजन्स इंफॉर्मेशन पोर्टल के web portal H T T P S colon slash slash e prisons dot N I C dot in slash public slash my visit registration पर जाकर किया जा सकता है। बता दें कि रजिस्ट्रेशन करवाने के इच्छुक व्यक्ति को अपना नाम, पिता का नाम, पता, उम्र, लिंग, बंदी के साथ संबंध, पहचान पत्र का ब्यौरा, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना आवश्यक है। इच्छुक व्यक्ति के द्वारा दिए गए जानकारी को पहले सत्यापन किया जाएगा और फिर काराधीक्षक के द्वारा मुलाकात की अनुमति देते हुए मिलने का दिन, समय, मोबाइल नंबर पर उपलब्ध करवाया जाएगा। राज्य के कुछ जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट। बिहार में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। बदलते हालात के बीच में दक्षिण पश्चिम मानसून की सक्रियता में कमी की बात कही जा रही है। हालांकि मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि राजधानी patna के साथ ही प्रदेश के अन्य जिलों में आसमान में बादल छाए रहने की संभावना है। बता दें कि विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार बारह सितंबर को प्रदेश के उत्तरी भागों के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। वहीं पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज जिलों में एक या दो स्थानों में भारी बारिश होने की संभावना है। तेरह सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। राज्य के एक हजार तीन सौ बारह सीबीएसई स्कूलों में खुलेंगे साइबर क्लब। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा निर्देश देते हुए कहा गया है कि राज्य भर के एक हजार तीन सौ बारह स्कूलों में साइबर क्लब खोले जाएंगे, जिनका संचालन भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के माध्यम से किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए हर स्कूल के एक एक शिक्षक को सेंटर के माध्यम से साइबर विशेषज्ञ के तौर पर प्रशिक्षण भी दिया जाएगा, जिसके बाद ये सभी प्रशिक्षित शिक्षक नोडल के तौर पर साइबर विशेषज्ञ के रूप में काम करेंगे। वहीं वहीं कक्षा में एक या दो दिन साइबर सुरक्षा की कक्षाएं भी चलाई जाएंगी, जिसमें बच्चों को साइबर अपराध से जुड़ी सभी जानकारी उपलब्ध करवाई जाएगी कि कैसे साइबर अपराध से बचा या सुरक्षित रहा जा सकता है। इसके अलावा यह भी जानकारी दी जाएगी कि इंटरनेट के इस्तेमाल के दौरान किन बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बोर्ड के द्वारा स्कूलों को साइबर क्लब खोलने के लिए एक महीने का समय दिया गया है।
वाणिज्यिक कर विभाग के अधिकारी करेंगे करदाताओं की शिकायतों का निपटारा। बिहार सरकार के वाणिज्यिक कर विभाग के द्वारा करदाता शिकायत निवारण अभियान के तहत वाणिज्यिक कर विभाग के अधिकारी के द्वारा करदाताओं की शिकायतों का निपटारा किया जाएगा। बता दें कि इसके तहत मुख्यालय स्तर पर करदाताओं की शिकायतों का निपटारा प्रत्येक महीने के प्रथम मंगलवार को पूर्वाह्न 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो वाणिज्यिक कर विभाग ग्राउंड फ्लोर तीन पुराना सचिवालय बिहार patna में किया जाएगा। वहीं प्रमंडल स्तर पर शिकायतों का निपटारा प्रत्येक माह का द्वितीय एवं चतुर्थ मंगलवार को पूर्वाह्न ग्यारह बजे से एक बजे तक स्थानीय अंचल कार्यालय वाणिज्यिक कर विभाग में किया जाएगा और अंचल स्तर पर शिकायतों का निपटारा प्रत्येक माह के द्वितीय एवं चतुर्थ मंगलवार को पूर्वाह्न ग्यारह बजे से एक बजे तक स्थानीय अंचल कार्यालय वाणिज्यिक कर विभाग में किया जाएगा। बता दें कि करदाता इन शिविरों में उपस्थित होकर और email C T D Bihar grievances at the rate Gmail dot com पर भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। डीजीपी ने एक पोस्ट के जरिए बताया सीएम नीतीश की व्यथा। तेज तर्रार रिटायर्ड आईपीएस अधिकारी व बिहार के पूर्व डीजीपी अभयानंद के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर लिखते हुए विशेष निगरानी इकाई को लेकर पुरानी बातें याद दिलाई गई हैं, जिसमें उन्होंने सीएम नीतीश का भी जिक्र किया है। उन्होंने लिखा है कि तिथि तो स्मरण नहीं है, पर संभवतः एक अगस्त 2006 होगा जब मुख्यमंत्री चिंता की मुद्रा में अपनी व्यथा मुझे अकेले में बता रहे थे। मेरा पूरा प्रयास भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाता है। मैंने उतना ही गंभीर स्वर में जवाब दिया, आप अगर बहुत सीरियस हैं तो इसका इलाज है। उन्होंने कौतूहल वश मुझसे जानना चाहा। मेरी बुद्धि में तत्काल कौंधा एसएपी के तर्ज पर सीबीआई के सेवानिवृत्त वरीय अनुसंधानकों की टोली बनाई जाए और उन्हें मिशन दिया जाए कि केवल आय से अधिक संपत्ति अथवा क्लीन ट्रैप यदि दो प्रकार के केस लिए जाएंगे और केवल विभाग के प्रमुख स्तर के पदाधिकारी पर ही अनुसंधान होगा। उन्होंने आगे लिखा कि इस पर अनौपचारिक सहमति बनी। सीएम ने तय किया कि इसकी घोषणा गांधी मैदान में की जाएगी। उस दौरान मैंने सलाह दिया था कि विधानसभा बेहतर जगह होगा, लेकिन उनकी भावना थी कि विपक्ष वॉकआउट करता रहता है, इसलिए आम जनता के बीच ही ऐलान करना सही होगा। जिसके बाद इसकी घोषणा करने के बाद घर लौटने के बाद मुझे उनकी फोन आई और कहा कि मैंने तो आपके सुझाव पर घोषणा कर दी, अब आगे कैसे बढ़ेगा यह देखिए। जिसके बाद मैंने दौड़ भागकर इसे जमीन पर उतार दिया और उसके बाद जो हुआ वह इतिहास है। दवा के नाम पर बिहार में शराब की तस्करी। बिहार में शराबबंदी है, ये इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि शराब तस्कर आए दिन तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार के गोपालगंज के कुचायकोट थाना क्षेत्र के बलथरी चेकपोस्ट का है, जहां उत्पाद विभाग की ओर से उत्पाद निरीक्षक मनोज कुमार के नेतृत्व में वाहनों की जांच के दौरान उत्तर प्रदेश की तरफ से आ रही एक ट्रक कंटेनर से 428 कार्टन शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही टीम के द्वारा इस दौरान एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान अमित सिंह के रूप में की गई है। वहीं टीम ने एक ट्रक कंटेनर को भी अपनी गिरफ्त में ले लिया है। मिली जानकारी के अनुसार दवा के नाम पर कागज तैयार कर शराब की तस्करी की जा रही थी। फिलहाल इस मामले की जांच चल रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक राकेश कुमार के द्वारा दी गई है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। तैमूर लंग तेरह में सिंधु नदी के तट पर पहुंचा। भारतीय तैराक मिहिर सेन ने उन्नीस सौ छियासठ में डार्डानेलेस जल डमरू मध्य को तैरकर पार किया। संयुक्त राष्ट्र के कार्यों की वार्षिक रिपोर्ट में 48 वर्षों बाद कश्मीर का जिक्र पहली बार नहीं किया गया। न्यूयॉर्क में 2000 को अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन प्रारंभ। उत्तर पश्चिम अंतर्राष्ट्रीय समुद्री मार्ग से लिए एक महत्वपूर्ण समझौते पर भारत, ईरान एवं रूस के बीच समझौता हुआ। भारतीय महिला टीम विश्व शतरंज चैंपियनशिप में 2009 को आखिरी दौर में अमेरिका को 3-1 से हराकर सातवें स्थान पर रही। सहारा इंडिया इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन ने 2008 में अपना नॉन बैंकिंग वित्तीय कारोबार बंद किया। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और लोकसभा के प्रभावशाली सदस्य फिरोज गांधी का जन्म 1912 को हुआ था। प्रसिद्ध साहित्यकार चंद्रधर शर्मा गुलेरी का निधन 1922 को हुआ था। प्रसिद्ध रचनाकार रांगेई राघव का निधन उन्नीस सौ बासठ को हुआ था। प्रसिद्ध संगीतकार शंकर जयकिशन का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ था। भारतीय अभिनेता, गायक, पत्रकार तथा लेखक रंजन का निधन उन्नीस सौ तिरासी को हुआ था। व्हाट्सएप में डॉक्यूमेंट शेयरिंग को आसान करने के लिए आ रही फीचर। व्हाट्सएप में डॉक्यूमेंट शेयरिंग को आसान बनाने के लिए कंपनी आपको एक नया डॉक्यूमेंट पीकर टूल देने वाली है। इसकी मदद से आप सीधे फोन की गैलरी से फोटो या वीडियो को डॉक्यूमेंट के रूप में भेज पाएंगे। नए मीडिया पीकर टूल की मदद से आप गैलरी में आसानी से स्विच कर पाएंगे और किसी भी फोटो, वीडियो आदि को डॉक्यूमेंट के रूप में शेयर कर पाएंगे। डॉक्यूमेंट शेयरिंग फीचर का फायदा ये है कि इसकी मदद से लोग ओरिजिनल क्वालिटी इमेज या वीडियो को सामने वाले तक पहुंचा पाते हैं। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। फिलहाल ये अपडेट एंड्रॉइड बीटा के दो दशमलव दो तीन दशमलव एक नौ दशमलव तीन में देखा गया है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। अगर आप भी व्हाट्सएप के तमाम अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो कंपनी के बीटा प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकते हैं। Welcome में आज हम बात करेंगे जी बीस समिट के आयोजन स्थल पर जल भराव के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे जी बीस समिट के आयोजन स्थल पर जल भराव के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक वीडियो में दावा किया गया है कि जी बीस समिट के आयोजन स्थल पर जल भराव हो गया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा अतिशयोक्तिपूर्ण और भ्रामक है। रात भर की बारिश के बाद पंपों को चालू करने के कारण खुले क्षेत्र में मामूली जल जमाव को तेजी से साफ कर दिया गया। वर्तमान में कार्यक्रम स्थल पर कोई जल जमाव नहीं है। बीते दिन शेयर मार्केट ने रचा इतिहास। इस सप्ताह का पहला कारोबारी दिन यानी कि बीते दिन शेयर बाजार ने इतिहास रच दिया। दरअसल बीते दिन पहली बार निफ्टी बीस हजार अंक को पार कर पाया है। बता दें कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स निफ्टी शून्य दशमलव नौ चार फीसदी या एक सौ छियासी दशमलव एक पाँच अंक की बढ़ोतरी के साथ बीस हजार छह दशमलव एक शून्य अंक पर कारोबार कर रहा था। तो वहीं सेंसेक्स भी सड़सठ हजार अंक के पार जाने में सफल रहा। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स सेंसेक्स शून्य दशमलव आठ तीन फीसदी या पाँच सौ इक्यावन दशमलव शून्य दो अंक बढ़कर सड़सठ हजार एक सौ उनचास दशमलव छह तीन अंक पर कारोबार कर रहा था। अगर हम बात करें कि बीते दिन किन सेक्टर को कंपनियों में तेजी रही तो बैंकिंग स्टॉक्स के अलावा health care, pharma, energy, IT, auto, FMCG, metals जैसे सेक्टर हरे निशान पर बंद हुए। मालूम हो कि बीते दिन मीडिया सेक्टर को छोड़कर अन्य सभी सेक्टर में तेजी देखने को मिली।
जीतन राम मांझी ने जी बीस में नीतीश कुमार के जाने की बताई वजह। जी बीस के रात्रि भोज में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शामिल होने के बाद राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है। इसी बीच अब बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा भी बताया गया है कि सीएम नीतीश जी बीस में क्यों शामिल हुए थे। उन्होंने कहा कि जब patna में विपक्षी दल की बैठक हुई थी तो लालू यादव ने राहुल गांधी को कहा था कि शादी कीजिए, हम लोग बाराती बनेंगे। हम उसी दिन समझ गए थे, सीएम नीतीश को भी समझ जाना चाहिए था। उसके बाद रही सही बातें बेंगलुरु में हो गई, जिसके बाद सीएम नीतीश को वहां से भागना पड़ा था और फिर मुंबई गए तो उनको आईना दिख गया, लेकिन जैसे ही उन्हें जी बीस में बुलाया गया तो उन्हें खिड़की दिख गई। उन्होंने सवाल पूछते हुए कहा कि पीएम मोदी जो नीतीश कुमार को मिलवा रहे थे उसका क्या औचित्य है। इसका मतलब यही है कि नरेंद्र मोदी के दिल में कहीं ना कहीं कुछ चल रहा है। इस बात को हमने कहा है, अब आगे देखिए क्या होता है। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार के मन में कोई बात नहीं चलती तो वो वहां नहीं जाते। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस दिन को विश्व फिजियोथेरेपी दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए दस सितंबर, ऑप्शन बी सात सितंबर, ऑप्शन सी चार सितंबर, ऑप्शन डी आठ सितंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी आठ सितंबर। अगला सवाल, हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य के प्रयागराज शहर की पुलिस ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए किस योजना की शुरू की है? ऑप्शन ए सवेरा योजना, ऑप्शन बी सुमंगला योजना, option C Ayushman Bharat digital mission, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सवेरा योजना। अगला सवाल, हाल ही में फैशन ब्रांड डब्ल्यू ने किस अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? Option A Anushka Sharma, option B Deepika Padukone, option C Alia Bhatt, option D Katrina Kaif. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुष्का शर्मा। अगला सवाल, बिहार से प्राप्त पहला द्विभाषी अभिलेख किस मध्यकालीन शासक से संबंधित है? Option A Babur, option B Sher Shah, option C Akbar, option D Shahjahan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी शेरशाह। अगला सवाल, वह पहला मुगल शासक कौन था जिसके अभिलेख बिहार में मिले हैं? Option A Babur, option B Akbar, option C Humayun, option D Jahangir.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अकबर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रामचंद्र सिंह, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सामी, जितेंद्र ठाकुर, संतोष यादव, पवन राज, प्रहलाद कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, धनुप्रिया, सरोज कुमार भारती, उदय कुमार पासवान, नरेश राम, पंकज कुमार दास, रोशन रवि, उमेश ऋषिदेव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बीते दिन पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय टीम को मिली जीत के बाद आज आपके अनुसार भारत और श्रीलंका के खिलाफ खेले जाने वाले मैच में किस टीम का पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।